ત્રેવીસ જુલાઈએ બજેટ રજૂ થવાનું છે અને જેનામાં સરકાર Renewable Energy ઉપર ખાસ ફોકસ રાખી શકે છે. સીએનબીસી બજારને મળેલી Exclusive જાણકારી પ્રમાણે આના હેઠળ ગ્રીન હાઇડ્રોજન અને સોલાર પાવર ઉપર ખાસ ફોકસ કરાઈ શકે છે. અને આ સમાચારની સંપૂર્ણ વિગતો લઈએ. સંવાદદાતા લક્ષ્મણ રોય આપણી સાથે જોડાઈ ગયા છે. लक्ष्मण जी, Renewable Energy को लेकर किस तरह का ऐलान Budget में हो सकता है?
बिल्कुल आपने सही कहा कि जो सरकार ने अपना फोकस रखा है Renewable Energy पे, वो आगे भी जारी रहेगा और इसकी झलक आपको Budget में देखने को मिल सकती है। जब हम Renewable Energy की बात कर रहे हैं तो ग्रीन एनर्जी से लेकर के ethanol production, methanol production, renewable power, solar power और विंड एनर्जी सबको लेकर माना जाएगा। और इसमें बता दूं कि सरकार ने 2028 तक सालाना 50 गीगावाट प्रोजेक्ट को बिड करने का लक्ष्य रखा है, तो उस तरफ कदम बढ़ाया जाएगा। वैसे तो कदम कई सारे हैं जिस पर सरकार विचार कर रही है, जिसकी झलक आपको Budget में मिलेगी, लेकिन चार चीज़ें काफ़ी महत्वपूर्ण हैं जिस पर नज़र रखनी चाहिए, जिसकी संभावना है। पहला, जो प्रधानमंत्री के दिल के काफ़ी करीब है, प्रधानमंत्री सूर्य घर योजना, जो रूफटॉप सोलर स्कीम है, उसको, उसका सरकार आवंटन बढ़ा सकती है, क्योंकि 10 मिलियन घरों तक पहुंचाने का जो लक्ष्य रखा गया था, लक्ष्य लगभग समय से पहले पूरा कर लिया गया है। तो उसका सरकार दायरा बढ़ाएगी, उसका आवंटन बढ़ाएगी, उसका लक्ष्य और ज़्यादा रख सकती है। दूसरा जो महत्वपूर्ण है वो आपको ग्रीन हाइड्रोजन। ग्रीन हाइड्रोजन पर सरकार ने 100 करोड़ से बढ़ा करके 600 करोड़ रुपए पहले ही Budget कर दिया है, लेकिन ग्रीन हाइड्रोजन पर काफ़ी ज़्यादा निवेश की ज़रूरत है, तो सरकार ग्रीन हाइड्रोजन के लिए भी विशेष जोर दे सकती है। और यहाँ पर आप देखते हैं, देख सकते हैं कि Budget का आवंटन बढ़ता हुआ आपको दिखे। तीसरा है एनर्जी ट्रांजिशन, जो अभी ग्रीन एनर्जी में नहीं है, उनको एनर्जी ट्रांजिशन के लिए कैसे प्रोत्साहित किया जाए, इसके लिए इंसेंटिव पर जोर दिया जा सकता है इस Budget में। और चौथा जो सबसे ज़्यादा चुनौती इस वक्त बन के खड़ी है वो है कि जो वेस्ट बनता है ग्रीन एनर्जी के ट्रांजिशन से, जैसे कि सोलर वेस्ट हुआ, बैटरी का वेस्ट हुआ, उसका निस्तारण कैसे किया जाए। तो यहाँ पे खासतौर से ईपीआर, जो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उसका एक फ्रेमवर्क इस Budget में आपको देखने को मिल सकता है। कुछ दिन पहले नीति आयोग ने इस पर चिंता भी जताई थी, तो मुझे लगता है कि ये सारा आपको Budget के एक महत्वपूर्ण पहलू के तौर पर निकल कर आएगा 23 तारीख को जब वित्त मंत्री Budget पेश करेंगे।
जी लक्ष्मण जी, शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये सारी डिटेल्स हमें देने के लिए। तो।